सब्सक्राइब करें Rk Drawingclasses को और ये बेल आइकन भी दबा दें।
प्यारे बच्चों, आज आपको कक्षा छठी के गणित से प्रश्नावली 4.2 के सवालों का हल करना इस वीडियो में सिखाया जाएगा। तो इसमें बच्चों एक से लेकर पाँच तक सवाल दिए गए हैं। तो इसके अंदर बच्चों आपको सवालों को हल करने के लिए कुछ आकृतियों के बारे में जानना पहले आवश्यक है। सबसे पहले आएगा इसमें आपको एक शब्द मिलेगा वक्र। तो सबसे पहले जानेंगे वक्र के बारे में। तो वक्र को बच्चों अंग्रेजी में बोलते हैं curve, C U R V E, curve बोलते हैं। और तो वक्र क्या होता है? जब बच्चों हम किसी पेंसिल से या पेन से बगैर हाथ उठाए इस तरह से जैसे कोई आकृति बनाते हैं तो इसको बोलते हैं बच्चों हम वक्र। यानी कि पेंसिल या पेन से या ब्रश से किसी भी उपकरण से जब हम कोई आकृति बनाते हैं, या इसको इस तरह से भी हम बना सकते हैं या इसको इस तरह से भी बना सकते हैं। तो जब हम इस तरह आकृति बनाते हैं कोई भी आकृति, उसको हम बोलते हैं वक्र। अब देखते हैं खुली वक्र। जब ये वक्र, जब ये आकृति बच्चों इस तरह से खुली रह जाती है, यानी कि मान लीजिए आप इस तरह से आकृति बनाते हैं, इसको बंद नहीं करते हैं यहाँ से, और इस तरह भी हो सकती है ये, ये इस तरह भी हो सकती है, ये इस तरह सी की आकृति भी हो सकती है। तो इस तरह जब ये वक्र या ये आकृति जब खुली रह जाती है, बंद नहीं होती है, तो इसको हम बोलते हैं खुली वक्र। अब देखते हैं बंद वक्र। ये सभी शब्द बच्चों आपको जो आपकी प्रश्नावली है उसमें देखने को मिलेंगे, इसलिए आपको इनकी जानकारी होना अति आवश्यक है। और जब ये वक्र बंद होता है, जैसे यहाँ पर मैंने ये बंद वक्र बनाया था, तो ये बंद वक्र इस तरह से भी हो सकता है और इस तरह से भी, जैसे आप अमीबा की आकृति बनाते हो इस तरह से, तो ये होता है बंद वक्र। या आप इस तरह त्रिभुज बनाते हो तो ये सभी क्या होती हैं, ये सभी बंद वक्र होते हैं। ये ऐसे वक्र जो कि बंद होते हैं उसको बोलते हैं बंद वक्र। अब ये है सरल वक्र। तो सरल वक्र ऐसा वक्र होता है बच्चों, जब हम कागज़ पर वक्र बनाएं, जैसे कि ये वक्र हमने बनाया है, या इस तरह से हम बगैर रेखाओं के भी ऐसे आड़ा टेढ़ा वक्र भी ऐसे बनाते हैं, तो जब ये एक दूसरे को लाइनें इसमें नहीं काटती हैं, कोई रेखा इसमें नहीं काट रही है किसी दूसरी रेखा को, तो इसको बोलते हैं हम सरल वक्र। यानी कि इसमें कोई भी रेखा किसी दूसरी रेखा को नहीं काटती है। ये खुला भी हो सकता है, इस तरह से इसको हम खुला भी छोड़ सकते हैं सरल वक्र में। लेकिन सरल बंद वक्र है तो सरल बंद वक्र में जैसे यह आकृति मैंने बनाई थी सरल वक्र में, ये बंद है, ये भी बंद है, ये दोनों सरल बंद वक्र हो जाते हैं।
सरल बंद वक्र कहलाते हैं ये। जैसे ये सरल बंद वक्र है, इसमें कोई रेखा एक दूसरी को नहीं काटती है, कहीं पर भी कोई रेखाखंड नहीं काट रहा है और ये दोनों बंद भी हैं, तो ये सरल बंद वक्र कहलाते हैं। अब हम देखते हैं वक्र का अभ्यंतर। मान लीजिए हमने ये वक्र बना लिया है, या इस तरह से हम कोई और भी आकृति बना सकते हैं रेखाखंडों के द्वारा। तो इसमें हमें अब देखना है वक्र का अभ्यंतर। अभ्यंतर का अर्थ होता है बच्चों अंदर का भाग, अंदर का भाग। तो वक्र का अभ्यंतर या अंदर का भाग, इसके बारे में हम अगर देखें तो जो वक्र के अंदर होता है ये भाग, इसको बोलते हैं वक्र का अभ्यंतर। अभ्यंतर ये जो अंदर का इसका हिस्सा है पूरा, इसको हम बोलेंगे वक्र का अभ्यंतर। और ये है वक्र की परिसीमा। परी का अर्थ होता है चारों ओर, और चारों सीमा यानी बाउंड्री, यानी कि जो ये चारों ओर की सीमा है, इसके चारों तरफ ये आउटलाइन है, इसको बोलेंगे हम ये वक्र की परिसीमा, जो चारों तरफ की इसकी बाउंड्री है, लाइन है। यानी कि अगर आपको कोई बिंदु दिया जाए, मान लीजिए ये बताएं कि वक्र की परिसीमा पर ई बिंदु है, तो ई बिंदु को हम इस तरह से लेंगे, यहाँ पर, यहाँ पर आपको इसकी बाउंड्री लाइन पर ही, सीमा पर ही ये बिंदु लेना है। या अभ्यंतर में आपको बताया जाए कि एफ बिंदु है अभ्यंतर में, तो हम यहाँ पर लेंगे एफ बिंदु। अब है वक्र का बहिर्भाग। बहिर् का अर्थ होता है बच्चों बाहर का, बाहर का भाग। तो बाहर का भाग जो इसके बाहर है यहाँ पर, ये होता है इसका बाहर का भाग यानी कि बहिर्भाग। यानी कि अगर हम वक्र में कोई बहिर्भाग में बिंदु लेंगे, जैसे जी बिंदु हमें लेना है तो हम यहाँ पर जी बिंदु लेंगे, बहिर्भाग में लेना है तो, या यहाँ पर लेंगे, यहाँ, यहाँ कहीं भी ले सकते हैं। अब इसमें भी ये वक्र का हो जाता है अभ्यंतर, ये हो जाएगा अभ्यंतर पूरा, और ये हो जाएगा इसका बाहर का भाग जो है ये बहिर्भाग, बहिर्भाग। और ये जो इसकी बाउंड्री है बच्चों, ये सीमा है, ये हो जाएगी इसकी परिसीमा। तो इस तरह से बच्चों इसमें ये वक्र का अभ्यंतर है और ये परिसीमा है और ये बहिर्भाग है, बाहर का भाग। अब देखते हैं इसमें एक शब्द आपको और मिलेगा, बहुभुज। तो बहुभुज होता है बच्चों केवल रेखाखंडों से बनी सरल बंद वक्र को बहुभुज कहते हैं। जैसे जैसे ये आकृति दी गई है बच्चों, ये केवल रेखाखंडों से बनी हुई है, केवल रेखाखंडों से। रेखाखंड के बारे में आपको पता ही है, आपने पिछली प्रश्नावली में देखा था कि दो बिंदुओं के बीच की निश्चित दूरी को हम रेखाखंड कहते हैं। तो इसमें बच्चों ये केवल रेखाखंडों से बनी है, इसमें इस तरह से आड़ी टेढ़ी लाइनें नहीं होती हैं। और तो इसको इसकी एक कंडीशन और ये है कि ये बंद आकृति होती है, बंद वक्र होता है। ये यहाँ पर बंद है इस तरह से, जैसे हमने यहाँ से स्टार्ट की है बनानी तो इस तरह से इसको हमने बनाया तो ये यहाँ पर बंद है और ये केवल रेखाखंडों से बनी हुई है। तो बहुभुज को पहचानना बहुत ही आसान है। ये केवल रेखाखंडों से बनी होती है और ये बंद वक्र होता है, सरल बंद वक्र होता है, कोई भी लाइन इसमें एक दूसरी को नहीं काटती है। जैसे ये तीन भुजाओं की आकृति है, इसको त्रिभुज बोल देंगे। जैसे ये चार भुजाओं की आकृति है, इसको चतुर्भुज, ये पांच भुजाओं की है तो ये पंचभुज। तो इस तरह से इनमें जो भुजाएं हैं उनके आधार पर इसके नाम होते हैं बहुभुजों के। इसके बारे में डिटेल से आप सातवीं और आठवीं कक्षा में सीखेंगे बच्चों। तो बहुभुज के लिए आपने यहाँ देखा कि कम से कम तीन भुजाएं होनी आवश्यक हैं। अगर इस तरह से दो भुजाएं हम लेंगे तो ये खुला वक्र रह जाता है। रेखाखंडों से तो बना है लेकिन खुला वक्र है ये, लेकिन हमें इसमें सरल बंद वक्र चाहिए बहुभुज के लिए, इसलिए ये बहुभुज नहीं है और ये सभी क्या हैं, बहुभुज हैं। तो अब मैं आपको प्रश्नावली 4.2 के सवालों का हल करना सिखाऊंगी। ये आपके गणित में बच्चों पेज नंबर चौरासी पर है। तो क्वेश्चन नंबर एक दिया हुआ है, नीचे दी हुई वक्रों को नंबर एक खुली या नंबर दो बंद वक्रों के रूप में वर्गीकृत कीजिए। तो इस क्वेश्चन में बच्चों पूछा गया है कि हमें खुली और बंद वक्र अलग अलग पहचाननी है। तो जैसे ये A B C D E पांच वक्र दिए गए हैं, तो इसमें सबसे पहले हम देखते हैं खुली वक्र, खुली वक्र, और यहाँ पर आप लिख लीजिए बंद वक्र, क्योंकि दोनों आपसे पूछी गई हैं। इसमें हमें पता है खुली वक्र ऐसी होती है जो बंद नहीं होती है। तो नंबर ए खुली वक्र है, ये इसके कोने इस तरह से अगर मिला दिए जाते यहाँ से और यहाँ से तो ये बंद हो जाता, लेकिन अभी ये खुली पड़ी हुई है तो ये खुली वक्र में आएगा। अब यहाँ इसको हम देखें तो बच्चों इसका ये इसके ये सभी कोने मिले हुए हैं, तो ये आएगी बंद वक्र में, तो इसको हम लिख देते हैं बंद वक्र में बी बी पार्ट को। अब देखते हैं सी पार्ट। सी पार्ट में बच्चों ये इस तरह से खुला हुआ वक्र दिया हुआ है आपको, तो ये आएगा आपका खुला वक्र में, तो इसमें सी आ जाएगा। और अब देखते हैं डी को। डी में भी ये तीनों कोने मिले हुए हैं, यानी कि ये बंद वक्र है, तो यहाँ पर डी बंद वक्र में आ जाएगा। अब ई में भी बच्चों ये सभी शीर्ष देख देख लीजिए आप कि ये बंद हैं, तो ये आएगा ई बंद वक्र में। तो इस तरह से आपको ये वर्गीकृत करना है खुली वक्र और बंद वक्र में। अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर दो। क्वेश्चन नंबर दो, निम्न को स्पष्ट करने के लिए रफ आकृतियां बनाइए। ए खुला वक्र, बी बंद वक्र। तो बच्चों हमें रफ आकृतियां बनानी है, इसमें खुला वक्र बनाना है। तो खुला वक्र बनाने के लिए जैसे मैंने आपको बताया था खुला वक्र, तो इस तरह से आप खुला छोड़ दीजिए और बंद वक्र में आप इस तरह कोई भी आकृति बना लीजिए, चाहे ये रेखाखंडों से बनाइए या इस तरह से ये मैंने रेखाखंडों से बनाई है बंद वक्र में, या इस तरह से बगैर रेखाखंडों के भी आप बना सकते हैं, लेकिन ये आपको बंद करनी है और यहाँ पर खुला वक्र आपको इस तरह से खुला छोड़ना है। अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर तीन, कोई भी बहुभुज खींचिए और उसके अभ्यंतर को छायांकित कीजिए। तो बहुभुज बच्चों मैंने आपको बताया था कि केवल सरल रेखाखंडों से बनी हुई सरल बंद वक्र को हम बहुभुज कहते हैं। तो इसमें हम बच्चों चार भुजाओं की बहुभुज बना देंगे। तो हमने ये बहुभुज बना दी है, कोई भी बहुभुज बना दी, चाहे आप चार भुजाओं की, तीन भुजाओं की, पांच भुजाओं की बना लीजिए और उसके अभ्यंतर को छायांकित करना है। तो अभ्यंतर बच्चों हमें ये पता है कि अंदर का भाग होता है अभ्यंतर, ये मैंने पहले ही बेसिक जानकारी में आपको बताया था। तो इस तरह से इसको आप छायांकित कर दीजिए, या आप इसको पेंसिल से भी शेड, इस तरह से पेंसिल से भी आप इसमें शेड कर सकते हैं। आप जिस तरह भी चाहें आपकी मर्जी से इसको शेड कर लीजिए, या इस तरह पेन से भी आप इसमें कुछ बना सकते हैं। यानी कि आपको इसके अभ्यंतर को पहचानना सीखना है। इसमें जो इसका अंदर का भाग होता है वो अभ्यंतर होता है, हमने बेसिक जानकारी में देखा था। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर चार। क्वेश्चन नंबर चार, संलग्न आकृति को देखकर निम्न प्रश्नों के उत्तर दीजिए। संलग्न का अर्थ होता है बच्चों जो साथ लगती आकृति है। तो यह आकृति दी गई है इस तरह से, ये एक सरल बंद वक्र है। तो इसमें हम देखते हैं क्या क्या क्वेश्चन पूछे गए हैं। ए पार्ट में क्या यह एक वक्र है, तो हम देख रहे हैं कि इसको यहाँ से अगर शुरू किया जाए तो बगैर पेंसिल उठाए हम इसको इस तरह से ड्रॉ कर सकते हैं, यानी बना सकते हैं। और तो इस प्रकार से यह एक वक्र है, हाँ लिख देंगे, इसका आंसर आएगा हाँ। तो बी में है क्या यह बंद है, तो हम देख सकते हैं कि इसको जैसे यहाँ से स्टार्ट किया है तो इसके सभी कोने इस तरह से बंद हैं, इसको खुला छोड़ा नहीं गया है, तो यह क्या है, यह बंद है, आ जाएगा हाँ। क्वेश्चन नंबर पाँच, रफ आकृतियां बनाकर यदि संभव हो तो निम्न को स्पष्ट कीजिए। आपको रफ टाइप की आकृति बनानी है, इस तरह से नहीं कि माप माप के आपको कुछ बनाना है। तो इसमें हम देखते हैं यदि संभव हो तो ही आपको बनाना है। ए पार्ट में एक बंद वक्र जो बहुभुज नहीं है, तो हमें पता है बच्चों बहुभुज केवल सरल रेखाखंडों से बनी हुई सरल बंद वक्र होती है। लेकिन इसमें पूछा गया है एक बंद वक्र जो बहुभुज नहीं है, यानी कि हमें ऐसा बंद वक्र बनाना है, ऐसी बंद आकृति बनानी है जो रेखाखंडों से बनी नहीं हो। अगर रेखाखंडों से बनाएंगे बंद वक्र तो बहुभुज बन जाएगी। तो आप इस तरह से कोई भी आकृति बना दीजिए। तो इसमें रेखाखंडों से बनी हुई नहीं है, बंद भी है, वक्र भी है, बहुभुज नहीं है। अब देखते हैं बी पार्ट, केवल रेखाखंडों से बनी हुई खुली वक्र। इसमें हमें केवल रेखाखंडों से बनानी है और खुली वक्र बनानी है बच्चों। तो इस तरह से आप इसमें खुली वक्र बना सकते हैं। आप चाहें तो इसको इतना भी छोड़ सकते हैं या फिर इतना भी आप इसमें बना सकते हैं। तो ये केवल रेखाखंडों से बनी हुई भी है और खुली वक्र भी है, लेकिन ये बहुभुज नहीं है। बहुभुज के लिए इसको इस तरह से बंद होना ज़रूरी होता है। अब देखते हैं बच्चों सी पार्ट, दो भुजाओं वाला एक बहुभुज। तो बच्चों जैसे ही हम ये दो भुजाओं का बहुभुज बनाएंगे इस तरह से, तो ये बनाना संभव नहीं है। इनको बहुभुज बनने के लिए बंद आकृति होना आवश्यक है बहुभुज के लिए, लेकिन ये यहाँ पर खुला वक्र बन जाता है। ये खुला वक्र है, लेकिन बहुभुज के लिए, बहुभुज के लिए हमें बंद वक्र, बहुभुज के लिए केवल रेखाखंडों से बना सरल वक्र चाहिए होता है। केवल रेखाखंडों से बना सरल बंद वक्र चाहिए, सरल बंद वक्र चाहिए। और यहाँ पर बच्चों ये वक्र खुला वक्र है, हाँ ये बंद वक्र नहीं है, इसलिए ये संभव नहीं है। यहाँ पर आंसर आ जाएगा कि ये संभव नहीं है, ये आकृति संभव नहीं है। यहाँ पर आप चाहे इतना ही उत्तर लिख सकते हैं, ये समझाने के लिए था, ये आकृति संभव नहीं है, क्योंकि आपसे क्वेश्चन में पूछा गया था कि यदि संभव हो तो ही आपको बनाना है। क्योंकि बच्चों बहुभुज कम से कम भुजाओं वाला बहुभुज त्रिभुज होता है, मैंने बेसिक जानकारी में भी आपको बताया था। तो इस प्रकार बच्चों हमने इस वीडियो में प्रश्नावली 4.2 के सवालों का हल करना आपको सिखाया और इसके बारे में बेसिक जानकारी दी। और अगर आपको सवाल अच्छे समझ में आए हों तो आप वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। Thank you बच्चों।